जय हिंद दोस्तों, UDCRA में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी हम बात करेंगे पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के बीच होने वाले सेकंड T20I match की। अब जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो पे दोस्तों Pitch Report के बारे में बताया था, सेम वैसे ही हुआ था, अगर आपने फॉलो किया होगा तो, है ना। बाकी दोस्तों आज वाले मैच में भी ना 9 घंटे पड़े हैं अभी, ठीक है। 6 करोड़ की ग्रैंड लीग लगी हुई है यहाँ पे। अब दोस्तों सेम पिच पे ये मैच खेला जाएगा, ठीक है। सो क्या रहेगी आज की प्राइम Team, ठीक है। आज तो मैं आपको जीएल की भी एक Team देने वाला हूँ, सो वीडियो को प्लीज़ पूरा वॉच करना, ठीक है। कोई भी वीडियो को स्किप मत करना। बाकी उससे पहले दोस्तों जिन्होंने भी वीडियो को लाइक नहीं किया ना, फटाफट से वीडियो को एक लाइक कर देना, क्योंकि दोस्तों आपका एक एक लाइक ना बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन देता है, ठीक है। और आपके लिए बढ़िया बढ़िया Prediction लेके आते हैं हम। बाकी सबसे ज़रूरी चीज़ सब्सक्राइब दोस्तों, सबसे पहले सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करिए और यहाँ पे जो घंटी बटन दिखेगा ना, इस पे ऑल पे क्लिक कर दीजिए। अब इससे होगा क्या कि जब भी हम कोई प्राइम वीडियो अपलोड करेंगे, और आईपीएल भी चल रहा है दोस्तों, सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन ना आपको सबसे टॉप पे दिख जाएगी, ठीक है। सो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। बाकी टाइटल पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे दोस्तों हमारे टेलीग्राम से भी जुड़ना आप सभी के लिए ज़रूरी है, क्योंकि फाइनल Team आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पे। बाकी मैं इन तीनों Apps पे खेलता हूँ, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे ना मेरे काफ़ी पैसे बचते हैं, तो आप भी ट्राई करना चाहो तो यहाँ पे खेल करके देख सकते हो। सबसे कम कमीशन जो है ना वो Batball11 पे है, इसके बाद माई मास्टर पे है, बाकी FantaFeat पे है, है ना। सो जो भी इंटरेस्टेड है ना वो यहाँ पे खेल सकते हो और अपने 200-400 तो आराम से आप बचा सकते हो। जो लोग ज़्यादा खेलते हैं वो लोग और भी पैसे बचा सकते हैं, ठीक है। बाकी दोस्तों लाइक करना और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलना, ठीक है। अब दोस्तों शुरू करते हैं। ओपन करेंगे दोस्तों फर्स्ट T20I, जहाँ हुआ ये था ना कि पाकिस्तान ने बैट फर्स्ट करी हुई थी लास्ट के गेम में। मैंने Pitch Report में आपको बताया हुआ था। ये जो फर्स्ट T20 हुआ है ना, इसके पहले दोस्तों पीएसएल के 9 मैचेस इस वाले वेन्यू पे खेले गए हैं। अब उनमें ना 170 प्लस रन बने थे, ठीक है। अब यहाँ पे कितने बने, 182 रन बने, है ना। हालांकि विकेट्स भी गिरे, विकेट अपना बॉलिंग का मैंने आपको बताया हुआ था, पेसर्स, है ना। बाकी ओवरऑल बैटिंग फ्रेंडली विकेट है। यहाँ पे ना चेस करना मुश्किल होता है, अगर तो बैट फर्स्ट करने वाली Team 170 प्लस करके चली जाती है तो, ठीक है। अमूमन यही देखा गया है 8 से 10 गेम में, जो कि यहाँ पे लास्ट के कुछ मैचेस यहाँ पे जो खेले गए हैं अपना पाकिस्तान सुपर लीग के, ठीक है। सो फर्स्ट T20I के अंदर भी हमें यही देखने को मिला, है ना। चेक करना चाहे तो आप यहाँ से देख सकते हो दोस्तों, मैट हेनरी का मैंने बताया था, मिलने का मैंने बताया था, बेन लिस्टर का कंफर्म मैंने नहीं बताया था। बाकी इन्होंने भी अच्छा खासा विकेट यहाँ पे लिया हुआ था, है ना। बाकी इस गेम में दोस्तों कौन कौन इंपॉर्टेंट रहेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल बात करेंगे न्यूजीलैंड की। अब लेथम तो इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि दोस्तों ये ना विकेट कीपिंग कराएंगे प्लस ओपनिंग भी करेंगे न्यूजीलैंड के साइड से, सो लेथम इंपॉर्टेंट रहेंगे, है ना। बाउस और विलियम थोड़े से रिस्की पिक रहेंगे दोस्तों, हालांकि टॉप ऑर्डर पे बैटिंग करा रहे हैं बट रिस्की ऑप्शन है, तो कोशिश करना है इनको ग्रैंड लीग की Team में ही रखने की, है ना। बाकी दोस्तों डैरी मिशेल जो कि मिडल ऑर्डर में बैटिंग कराएंगे, है ना, थ्री डाउन पे ऑप्शन ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। इसके बाद मार्क चैपमैन, इनसे मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था पर दोस्तों लास्ट के गेम में अच्छा खासा पॉइंट्स भी देखे गए, है ना। निशम बॉलिंग भी कराएंगे। रचिन रविंद्र, इनका अगर देखें ज़रा, नहीं दोस्तों पूरा स्पेल नहीं करेंगे, है ना, सो इनको अभी अवॉइड करिए। बाकी अपना बैटिंग से इनका कंफर्म जो मैं रखने वाला हूँ ना, जिसमें कि लेथम रहेंगे, डैरी मिशेल रहेंगे, मार्क चैपमैन रहेंगे, ठीक है। इसके अलावा निशम। बॉलिंग की अगर बात करी जाए तो थोड़ा सा अगर डिटेल्स में जाए ना, अब यहाँ पे दोस्तों बेन लिस्टर का अगर देखें लास्ट के गेम में ना डेथ में बॉलिंग कराई थी इन्होंने। इसके अलावा मैट हेनरी, निशम आपको नज़र आ जाएंगे सत्रहवें अट्ठारहवें ओवर में मिलने दोस्तों, है ना। पावर प्ले में अगर देखें सो हेनरी, मिलने और बेन लिस्टर, फिर अगेन मैट हेनरी, है ना। इम्पॉर्टेंट भी यही है दोस्तों क्योंकि अपना पूरा स्पेल करके जा रहे हैं, ठीक है। सोडी को आप दोस्तों जीएल की Team में यानी कि रिस्की Team भी रख सकते हो। यहाँ से तीन ही प्लेयर रखूँगा, जैसा कि मैंने बताया डैरेन मिशेल, मार्क चैपमैन, इसके अलावा लेथम, निशम का बना बताया था, है ना, मिलने, मैट हेनरी और बेन लिस्टर दोस्तों, ये सात इंपॉर्टेंट प्लेयर न्यूजीलैंड के साइड से। अब इसके बाद अगर बात करी जाए ना पाकिस्तान का अगर देखें तो रिजवान और बाबर आजम ऑप्शन दोनों ही इंपॉर्टेंट है, भले ही लास्ट के गेम में दोस्तों दस रन भी नहीं बना पाए बट ये दोनों ऑप्शन ना इम्पॉर्टेंट है। सीवीसी के लिए भी बढ़िया चॉइस है। एक Team में तो मैं अपना इनको सीवीसी दिया था अगर आपको याद होगा तो। बाकी फ़खर ज़मान ने बढ़िया किया, सेम आयूब ने भी बहुत बढ़िया किया था दोस्तों। डाउन ऑर्डर की बात करें फ़हीम अशरफ काफ़ी अच्छी फिनिशिंग कराए हुए थे। बाकी ओवरऑल ना यहाँ से रिजवान, बाबर, फ़खर और आयूब दोस्तों, है ना। इसके अलावा चार प्लेयर हो गए। शादाब हमें रखने हैं, बॉलिंग भी कराएंगे। इसके अलावा इमाद वसीम जो कि कभी-कभी बैटिंग भी बहुत अच्छी करा लेते हैं, है ना। बॉलिंग से तो पॉइंट्स दे के ही जाएंगे, बट कभी-कभी बैटिंग करा लेते हैं। तो छः प्लेयर हो गए। दो प्लेयर दोस्तों और भी हमें लेने हैं जो कि होंगे अफरीदी और रऊफ़, ठीक है। इनकी एक बारी बॉलिंग देखी जाए। अब जिसके अंदर दोस्तों रऊफ़ ने तो क्या बात है, चार विकेट निकाले। इसके अलावा शादाब, इमाद वसीम और शाहीन अफरीदी, है ना, जो कि अपना स्पेल लगभग पूरा करते नज़र आएंगे। वसीम को केवल एक ही ओवर मिले थे, अफरीदी यहाँ पे दो ओवर डाले थे। डिटेल्स में थोड़ा देखें ना, तो ओवरऑल यहाँ पे डेथ के अंदर आपको रऊफ़ या अफरीदी नज़र आ जाएंगे। वसीम भी अपना चौदह पंद्रह ओवर में ही कराएंगे, है ना। रऊफ़ को अच्छा खासा इस्तेमाल कर रहे हैं। पावर प्ले का अगर देखें ना, तो इसके अंदर दोस्तों अफरीदी आपको नज़र आ जाएंगे, फ़हीम अशरफ हैं, ज़मान खान हैं, है ना। बाकी ओवरऑल यहाँ से अगर बताऊँ, हर हर अपना हरीश रऊफ़, है ना, पक्के वाले पिके रहेंगे, इमाद वसीम, शादाब और अफरीदी, ठीक है। एक आधे को ड्रॉप तो करना पड़ेगा। बाकी यहाँ से अगर बात करें तो अफरीदी, रऊफ़, इसके अलावा ये दो प्लेयर हमें चाहिए ना, बाबर भी चाहिए, रिजवान भी चाहिए। अब यहाँ पे दोस्तों सेम आयूब या फ़खर ज़मान, एक आधा रिस्क आपको लेना पड़ेगा, ठीक है। न्यूजीलैंड की Daryl Mitchell, Mark Chapman, Latham. अब यहाँ से दोस्तों हम एक ही प्लेयर ले सकते हैं। देखिए ज़रा, फिल्टर ऑफ करेंगे। अब दोस्तों किसे ड्रॉप करें, इमाद वसीम को? नहीं दोस्तों, इम्पॉर्टेंट ऑप्शन है, इनकी बॉलिंग से हमें मिलने चाहिए। इसके अलावा मैट हेनरी, ये भी हमें चाहिए। तो फिर आप दोस्तों मार्क चैपमैन को ड्रॉप कर सकते हो, है ना, कुछ इस तरीके से। बाकी शादाब और इमाद दोनों को मैं ड्रॉप नहीं कर सकता। सी और वीसी सेफ अगर मैं बताऊँ ना, तो रिजवान और बाबर सेफ चॉइस है। इमाद वसीम को ट्राई कर सकते हो, है ना। लास्ट गेम में जैसा कि अपना रऊफ़ ने चार विकेट निकाले थे, तो इस वाले गेम में भी एक्सपेक्ट कर सकते हो आप। तो सबसे अलग सी वी सी जो कि होंगे हरीश रऊफ़ और अपना मैट हेनरी। आप इसका रिवर्स भी कर सकते हो।
है ना। रऊफ को कैप्टन, मिलने को वीसी बना सकते हो। इसके अलावा दोस्तों रिजवान और बाबर सेफ चॉइस है। थोड़ा सा अगर आप रिस्क लेंगे तो डैरिल मिशेल है, टॉम लेथम है, इमाद वसीम है, तीनों को रिस्की टीम्स के अंदर रख सकते हो, है ना। बॉलिंग और बैटिंग दोनों से सीबीसी के ऑप्शंस मैंने आपको बता दिए हैं, आप थोड़ा सा अपना माइंड भी लगा सकते हो इस पर, है ना। Team सेव करेंगे। ये देखिए दोस्तों स्मॉल लीग की Team बना दी बना दी है मैंने। अब ग्रैंड लीग की Team क्या रहेगी, सो अभी आपको फटाफट से शो करता हूँ। अब दोस्तों जीएल Team की बात करी जाए ना, तो मैंने बहुत ही बड़ा रिस्क लिया है पाउस के ऊपर, ठीक है। रिजवान नज़र आ जाएंगे, Daryl Mitchell, Babar Azam, Fakhar Zaman, Imad Wasim, Faheem Ashraf, Lister, Henry Milne, इसके अलावा हरीश रऊफ, है ना। बाकी सीवीसी मैंने बनाया है बाउस को और वसीम को। आप चाहो तो यहाँ वीसी रिजवान को बना सकते हो, रऊफ़ को कर सकते हो, हेनरी या मिलने, है ना। चार पांच ऐसे कॉम्बिनेशन आप सेट कर सकते हो, ठीक है। जीएल ज़रूर लग जाएगी। बाकी दोस्तों प्रीव्यू आप देख सकते हो, है ना। अब दोस्तों आठ घंटे, साढ़े आठ घंटे बाकी है, वीडियो को जल्दी से देख लो और ये Team ना बना के ज्वाइन कर लो कॉन्टेस्ट, बैट बॉल पे, माई मास्टर पे और अपना FantaFeat के अंदर, ठीक है। बाकी दोस्तों वीडियो ज़रा भी इंफॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना। आपको धमाकेदार Team टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, सो टेलीग्राम से ज्वाइन होना बिल्कुल भी स्किप मत करना, ठीक है। धन्यवाद।